नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Mukta Dixit Astrologer. जैसा आप जानते ही हैं, हमारे कार्यालय से जन्म कुंडली, हस्तरेखा, रत्न वास्तु के साथ साथ Share Market की एस्ट्रोलॉजी में आप गोल्ड है, सिल्वर है, Nifty, Nifty bank, crude oil का दैनिक, वीकली और मंथली प्रेडिक्शन प्राप्त करते हैं। इसमें आप टाइम फ्रेम जान सकते हैं, ग्रह स्थिति के आधार पर कहाँ पर मार्केट में अप डाउन के योग बन सकते हैं यह भी आप जान सकते हैं, और मार्केट के क्या लेवल रह सकते हैं यह भी आप जान सकते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, यह सारी गणना एस्ट्रोलॉजी के बेस पर रहती है। तो जब भी आप मार्केट में काम करते हैं, मार्केट का रुख जरूर देखें, अपने स्वविवेक का उपयोग जरूर करें। इसके बाद ही आप ज्योतिष के टिप्सों को देख सकते हैं। इसके साथ आज मैं आप लोगों को बतलाऊंगी कि सूर्य संक्रांति का क्या प्रभाव देखा जा सकता है और आपकी राशियों पर भी इसका क्या प्रभाव हो सकता है, वह आपको इस वीडियो में बतलाऊंगी। इसके साथ डिस्क्लेमर पढ़ना आपके लिए अति अनिवार्य है, जो और जो भी जानकारियाँ हैं सारी एस्ट्रोलॉजी के बेस पर रहती हैं, यह बात विशेष ध्यान में रखें। तो जी हाँ दोस्तों, जैसा कि अब 16 दिसंबर से सूर्य का जो है राशि प्रवेश हो रहा है और सूर्य जो है मूल नक्षत्र धनु राशि में प्रवेश कर रहे हैं, तो ये जो है 14 जनवरी तक रहेंगे और 15 जनवरी के बाद से ये जो है मकर राशि में 14 जनवरी के बाद से मकर राशि में प्रवेश कर जाएंगे। तो इस प्रकार से जो एक महीने सूर्य का क्या फल रहने वाला है, क्योंकि जब सूर्य जो रहते हैं धनु राशि में जाते हैं तो इसे खरमास भी कहा जाता है। जी हाँ दोस्तों, ऐसे में कोई भी मंगल कार्य शुभ कार्य नहीं किए जाते हैं। शादी विवाह और इसके साथ घर बनाना, भूमि पूजन, मकान, वाहन, भवन आदि से संबंधित कोई भी नए कार्य नहीं किए जाते हैं। तो थोड़ा सा इस मास में विचार करना चाहिए। और इसके साथ जो है इस महीने में और हम क्या कर सकते हैं वह भी आप लोगों को बतलाऊंगी। मार्केट का क्या हाल रह सकता है इसके बारे में भी आपको जानकारी दूंगी। तो जी हाँ दोस्तों, जब भी धनु राशि में सूर्य संक्रांति जाती है तो कहा जाता है कि कुछ वस्तुओं में तो हमको तेज़ी देखने को मिलती है, लेकिन किन्हीं वस्तुओं पर हमको जो है मंदी की छाया भी देखने को मिलती है। तो ऐसी कौन-कौन सी वस्तुएं रह सकती हैं जिस पे हम कुछ तेज़ी के योग देखने को मिल सकते हैं और ग्रह स्थिति के अनुसार यह सारा विवरण मैं आप लोगों को बतला रही हूँ। तो जी हाँ दोस्तों, यदि जो है सूर्य की जो संक धनु संक्रांति रहती है, ऐसे में जो है आपका गेहूं, चना, जौ इनके भाव जो रहते हैं कुछ समय तो सामान्य रहते हैं और फिर इसके बाद जो है तेज़ी देखने को इनमें मिलती है। और इसके साथ शक्कर, गुड़, खांड, सफ़ेद वस्तुओं में कुछ तेज़ी के योग देखने को मिलते हैं और सफ़ेद इसके साथ रुई कपास में पहले तेज़ी होकर फिर मंदी आदि के योग भी देखे जाते हैं।
और और यदि हम तेल आदि की बात करते हैं, तेल, अलसी आदि, सरसों, लोहा, तो इनमें जो है कुछ मंदी के बाद बाज़ार में कुछ तेज़ी के भाव देखने को मिलते हैं और सफ़ेद वस्तु और सफ़ेद धातुओं में जो है कुछ मंदी की स्थिति देखने को मिलती है। तो जी हाँ दोस्तों, इस प्रकार से सूर्य की संक्रांति का प्रभाव हमको देखने को मिलता है और सूर्य की संक्रांति के आ जाने से कई बार हाय तौबा वाली स्थिति मच जाती है, आर्थिक स्थिति जो है के कारण अव्यवस्था फैलती है और इसके साथ राज्य सरकारें नियंत्रण के प्रयास जो है करती हैं और इसके साथ ग्रह और मौसम के अनुसार जो है कहीं बूंदाबांदी, वायु वेग और यात्रा, यातायात बाधित हो जाता है और कुछ इलाकों में तेज़ जो है बारिश और बर्फ़ आदि बारी देखी जाती है। तो इस प्रकार से जो है कुछ शुभ कुछ अशुभ प्रभाव जो है हमको देखने को मिलता है। अब हम देखेंगे कि आखिर सूर्य संक्रांति का आपकी बारह राशियों पर क्या प्रभाव पड़ सकता है, क्योंकि सूर्य बुध का योग बन रहा है और बुध भी जो है मूल नक्षत्र में है अभी और धनु राशि में है, इसके साथ सूर्य भी जाने वाले हैं, तो इनका और क्या प्रभाव हो सकता है। बुध अस्त भी हो रहे हैं, बुध अस्त वाले ग्रह कई बार जो है डाउन की संभावना मार्केट में व्यक्त कर देते हैं, लेकिन और सूक्ष्म गणना से क्या जो है गणना निकलती है वह देखने पर ही और स्थिति क्लियर होती है। तो जी हाँ दोस्तों, जो ग्रह के संयोग हैं उनके आधार पर मैं आपको बतला रही हूँ। अब हम देखेंगे कि किस प्रकार की जो है ग्रह स्थिति बनी हुई है। तो सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि मेष राशि में, मेष राशि वालों को क्या स्थिति बन सकती है। तो एक महीने के लिए जो है मेष राशि वालों के लिए लाभ, कार्य और उन्नति के योग यहाँ पर आपको बनेंगे, क्योंकि जो सूर्य आपके पंचम भाव के कारकों के भाग्य में जाने से धार्मिक क्षेत्र, कार्य और इनमें आपको विशेष सफलता के योग देखने को मिल सकते हैं। यदि हम वृषभ राशि वालों के लिए देखेंगे तो वृषभ राशि वालों के लिए अष्टम भाव में जो है इनका गोचर हो रहा है, तो यह गोचर आपके लिए ठीक नहीं है। रोग आदि से परेशानी आपको बढ़ सकती है, कुछ तनाव की स्थिति बन सकती है। तो सूर्य पूजा निरंतर करते रहिए। धन जो है आपकी मिथुन राशि वालों के लिए मिश्रित योग रहेगा लाभ हानि का, तो कुल मिलाकर के सूर्यदेव आपके लिए उत्तम फल ही देंगे। कर्क राशि वालों के लिए यदि हम विचार करेंगे तो यह एक महीना जो है कर्क राशि वालों के लिए कष्टकारी हो सकता है। आप ऋण, रोग और शत्रुओं से घिर सकते हैं या इनसे परेशानियां बन सकती हैं आपको, तो थोड़ा सा सावधानी आपको रखने की ज़रूरत पड़ सकती है। इसके साथ यदि हम सिंह राशि वालों के लिए देखेंगे तो सिंह राशि वालों के लिए सूर्यदेव लाभ देने वाले हैं। कार्य व्यापार से भी लाभ लाभ होगा आपको, शेयर बाजार से भी लाभ होगा जो है लाभ होगा और इसके साथ जो है संतान संबंधी कुछ प्रॉब्लम उत्पन्न हो सकती है। कन्या राशि वालों के लिए यदि हम देखेंगे तो ये मिश्रित फल देंगे, यानी कुछ कुछ शुभ और कुछ अशुभ दोनों फल देंगे, क्योंकि यह बारहवें भाव के स्वामी हैं, चतुर्थ भाव में बैठे हैं तो कुछ पारिवारिक या घरेलू कलह की स्थिति भी ये बना सकते हैं। तुला राशि वालों के लिए लाभ के स्वामी हैं और पराक्रम में बैठे हैं तो आपका पराक्रम बढ़ सकता है, कार्य बढ़ सकता है, आपके धन की आवक ये बढ़ा सकते हैं। अगला हम देखेंगे वृश्चिक राशि वालों के लिए जो है लाभ के योग बन रहे हैं तो आपको लाभ की प्राप्ति होगी। धनु राशि वालों के लिए लग्न में ही बैठे हैं, भाग्य के कारक हैं तो उत्तम फल आपको प्रदान करेंगे, निरोग रखेंगे, स्वास्थ्य अच्छा रखेंगे, कार्यों में सफलता आपके देंगे। मकर राशि वालों के लिए यदि हम बात करेंगे तो बारहवें भाव में होने के कारण आपको आर्थिक स्थिति में कुछ परेशानियाँ देखने को मिलती हैं, खर्च अधिक हो सकता है और इसके साथ जो है नेत्र पैरों के जो है रोग आपको देखने को मिल सकते हैं, तो थोड़ा सा सावधानी आपको रखनी पड़ेगी। कुंभ राशि वालों के लिए यदि हम देखेंगे तो जो गोचर हो रहा है लाभ में हो रहा है तो आपके लिए चारों तरफ से लाभकारी रहेगा, क्योंकि लाभ के स्वामी होकर वो सप्तम भाव यानी कार्य व्यापार और पारिवारिक जीवन के कारक होकर के लाभ में रहने से सभी चारों तरफ से आपको लाभ के विशेष योग बनावेंगे। अगला हम देखेंगे मीन राशि वालों के लिए भी लाभ के योग बनावेंगे। तो इस प्रकार से और जो है बारह राशियों में सूर्य का क्या फल हो सकता है वह मैंने आपको संक्षेप में बतलाया। अब आगे हम देखेंगे कि मार्केट पर सूर्य क्या प्रभाव दे सकते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, यदि ग्रह की जो गणना निकाली गई है इसके अनुसार एक अनुमानिक अंदाज हम देखेंगे तो जो है आपके मूल राशि में मूल रा, मूल नक्षत्र धनु राशि में होने के कारण जो है आपके 16 से लेकर के 29 तारीख के बीच में यहाँ पर मिक्स ट्रेंड के मार्केट देखने को हमको मिल सकते हैं। इसके बाद यदि हम 29 तारीख से लेकर के 11 तारीख के बीच का मार्केट देखेंगे तो यहाँ पर कहीं हमको गिरावट भी देखने को मिल सकती है। इसके साथ यदि 11 से लेकर 14 जनवरी के बीच का मार्केट देखेंगे तो यहाँ पे मार्केट में सुधार की स्थिति भी देखने को हमें कुछ मिलेगी। तो इस प्रकार से दोस्तों जो सूर्य का प्रभाव जो है गोचर में पड़ेगा और इस प्रकार से मार्केट को ये प्रभावित कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।